गर्मियाँ इतनी तेज़ी से बढ़ रही हैं कि कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं और एक हमारे बच्चे जिनके नखरे कम ही नहीं हो रहे हैं, हमेशा दूध अधूरा ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो आइए उन्हीं दूध से आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ एक ऐसी अमेजिंग से शरबत की रेसिपी जो बच्चे तो बच्चे बड़े भी मांग मांग करके पियेंगे कि यार कैसे बनाया, और आप इसे गर्मियों में ना इंजॉय करके पी सकते हैं। इनफैक्ट गर्मियों क्या, आप इसे किसी भी सीज़न में पी सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, बड़े बच्चे सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए फटाफट से हम Custard Sharbat बना करके तैयार कर लेते हैं, वो भी मिनटों में। वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे। इस कढ़ाई में हमें ऐड करना है आधा लीटर के करीब दूध। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे पूरा आधा लीटर दूध का इस्तेमाल किया है। दूध को अच्छी तरीके से गर्म करेंगे तो उसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम ऐड कर देते हैं एक चौथाई कप के करीब चीनी, या स्वाद के अनुसार आप चीनी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप डाला है। अच्छी तरीके से दोनों चीज़ों को मिक्स करते हुए दो से तीन उबाल आने तक पकने देना है। तो जब तक ये दूध अच्छी तरीके से पक रहा है, बॉईल हो रहा है, हम फटाफट से नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में यहाँ पर हमने एक छोटा सा बोल ले लिया है। इस बोल में हमें ऐड कर देना है थोड़ा सा दूध जो हमने बचा करके रखा था। हमने यहाँ पे जो दूध का इस्तेमाल किया है वो ऑलरेडी पका हुआ है और ठंडा है, यानी नॉर्मल टेम्परेचर पे है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Custard powder. अगर आपको Custard powder की रेसिपी बनानी है तो आप क्या करिए, कोई भी आप इमल्शन ले लीजिए फ्लेवर वाला और उसमें एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर पाउडर डाल करके आप अच्छी तरीके से Custard powder बना सकते हैं। तो यहाँ पे वेनिला फ्लेवर का Custard powder एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया और अच्छी तरीके से हमें इसे मिक्स करना है। वैसे आपने फलूदा की रेसिपी देखी होगी, उसमें मैंने आप लोगों को बताया है किस तरीके से आप इन्हें बना सकते हैं। तो रेसिपी के लिए आप डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दूध बहुत ही अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है, दो से तीन उबाल आ गया है। तो हम क्या करेंगे, फ्लेम को धीमा करेंगे और अच्छी तरीके से धीरे-धीरे करते हुए इस Custard powder के मिक्सचर को ऐड करेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। जैसे ये हल्का सा गाढ़ा होगा तब तक हमें पकाना है, या फिर आप इसे दो या तीन उबाल आने तक भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से थिक हो गया है और एक से दो उबाल इसमें आ गई है। तो इस स्टेज पे फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए बाहर रख देंगे और आप उसके बाद आप इन्हें फ्रिज में रख देना। अब हम यहाँ पे एक बड़ा सा बोल लेंगे, आप छोटे बोल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे सब्जा सीड्स, जो कि आपने Falooda वगैरह खाया होगा उसमें आपने देखा होगा, तो उसमें ऐड किया जाता है। ये पेट के लिए बहुत अच्छा होता है और आपके मेटाबॉलिज्म को भी ठीक करता है, वेट लॉस के लिए बहुत ही अमेजिंग काम करता है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच के करीब सब्जा सीड्स ऐड किया है। इसमें हमें ऐड करना है पानी, तो पानी हम एक गिलास ऐड करेंगे। वैसे तो आप इसमें आधा चम्मच ही सब्जा सीड्स ऐड करना, बट मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है क्योंकि मैं बाद में इसका कहीं ना कहीं ड्रिंक में इस्तेमाल करती रहती हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा भिगा दिया है। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को और इन्हें ढक करके मुझे दस से पंद्रह मिनट के लिए साइड में छोड़ देना है, क्योंकि बहुत जल्दी ये सोख हो जाता है, फूल जाता है। तो अब मैं इसे साइड में रखती हूँ। आइए फटाफट से नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में हम बनाएंगे बच्चों की बहुत ज़्यादा फेवरेट जेली।
तो जेली बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। इस पैन में हमें ऐड करना है सबसे पहले पानी। अभी मैंने फ्लेम को ऑन नहीं किया है, तो हम यहाँ पे मेजरिंग कप से डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे और इसमें ऐड कर देना है जेली पाउडर। वैसे तो आपको मार्केट में बहुत सारे ब्रांड के जेली पाउडर मिलेंगे और यहाँ पर लिखा भी होता है कि आप उसे एक घंटे के लिए रखिए सेट हो जाएगा, बट मैं आज आपको बहुत ही सिंपल सा तरीका बताती हूँ, सिर्फ दस मिनट में आप जेली को कैसे सेट कर सकते हैं। तो इसके अंदर आपको दो पैकेट मिलेगा, एक फ्लेवर होगा और एक जेलेटिन होगा। तो अच्छी तरीके से हम इस पैकेट को कट करेंगे और इस पूरा पाउडर को हमें इसमें ऐड कर देना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रेड वाले पाउडर का ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें फ्लेवर के लिए और दो तीन जेली का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपको फ्लेवर पसंद हो। तो यहाँ पे ना मैंने यहाँ पे रेड वाला पाउडर ऐड कर दिया है। अब साथ ही में जेलेटिन पाउडर भी ऐड करेंगे। तो इसे भी मैंने कट कर दिया और इसे भी पूरा ऐड करेंगे हम। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इन्हें। और मैं अभी स्टेज पे फ्लेम ऑन नहीं करूँगी, जब ये अच्छी तरीके से मिल जाएगा दो मिनट के लिए, उसके बाद हमें फ्लेम को ऑन करना है। सो फाइनली दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से आपस में मिल गई हैं। फ्लेम को ऑन कर दिया और इसे कंटिन्यूसली हमें पाँच मिनट के लिए स्टर करते पकने देना है। याद रखना चार से पाँच उबाल आ जाए और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाऊंगी कि थोड़ा सा थिक हो जाए, तब तक आप इसे पकाना। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक रहा है और बहुत ही अमेजिंग इसमें से खुशबू आ रही है। गाइस मैं आपको क्या बताऊं, एकदम बढ़िया से स्ट्रॉबेरी की खुशबू आ रही है। और ये जेली ना बच्चों को इतना पसंद है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊं। तो अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं मैंने इसे मिक्स किया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। ये देखिए एकदम गाढ़ा होना शुरू हो गया है और इस तरीके से ड्रॉप आए तो समझ लीजिए बहुत ही अमेजिंग तरीके से पक गया है। तो अब इस स्टेज पे फ्लेम को ऑफ करेंगे और फटाफट से आप इसे किसी भी मोल्ड में ट्रांसफ़र करें जिसमें आप इन्हें सेट करना चाहते हैं। कोई भी मोल्ड हो आपको वो शेप मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे थाली में इसे ट्रांसफ़र करूँगी और थाली मैंने कुछ भी नहीं लगाया, डायरेक्टली मैं इसे ऐसे ही ऐड करूँगी। और इसे डालने के बाद ना मैं इसे लगभग पाँच मिनट के लिए ठंडा कर लूँगी और जैसे ये हल्का ठंडा हो जाए ना मैं इसे तुरंत ही डीप फ्रीजर में डालूंगी पाँच मिनट के लिए। उसके बाद आप चेक करेंगे बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। तो अब मैं आपको इसे दस मिनट के बाद चेक करके दिखाऊंगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि दस मिनट हो चुके हैं और जेली हमारी बहुत ही अच्छे से सेट हो गई है, काफ़ी ज़्यादा थिक हो गई है, बहुत ही मज़ेदार दिख रही है। तो आइए अब मैं फटाफट से इन्हें कट कर लेती हूँ। दिखने में तो ऐसा लग रहा है जैम है, तो गाइस बहुत ही मज़ेदार दिख रहा है। तो फटाफट से है ना हमें इसे नाइफ से अच्छी तरीके से कट करना है। तो आपको जो शेप देना आप दे सकते हैं। मैं इसे शरबत में यूज़ कर रही हूँ इसलिए मैंने इसे स्क्वायर पीसेस में इस तरीके से कट कर रही हूँ। सो गाइस ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना और आप मेरे इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। और इस रेसिपी को अगर आपने ट्राई किया है तो इंस्टाग्राम पे इसकी पिक ज़रूर शेयर करना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइनली हमारी जेली बहुत ज़्यादा बढ़िया बन करके तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये निकल गई है। वाह, मुझे तो इतना अच्छा लग रहा है ना कि मन कर रहा है कि इसे तुरंत खा ही लो। ये देखिए गाइस, आप चाहें तो इसे अलग-अलग फ्लेवर की जेली तैयार कर सकते हैं। मार्केट में आपको अलग-अलग फ्लेवर्स की जेली बहुत ही आसानी से पाउडर मिल जाएगा। तो इस तरीके से ना आप इन्हें बना सकते हैं। तो ये देखिए गाइस कितना अमेजिंग दिख रहा है, एकदम ट्रांसपेरेंट जैसा। मेरा बेटा देखते ही बोला वाह मम्मी आज जेली बनाया, बहुत खुश हो गया वो। तो आइए अब फटाफट से ना हम शरबत बना लेते हैं। सबसे पहले हम बोल में ऐड करेंगे ठंडा किया हुआ कस्टर्ड, जो कि बहुत ही अमेजिंग दिख रहा है। इसमें से खुशबू बहुत अमेजिंग आ रही है गाइस।
और इसी के साथ साथ ना अब हमें इसमें ऐड कर देना है सब्ज़ा सीड्स। तो आप यहाँ पे ना आधा ही सब्ज़ा सीड्स ऐड करना, पूरा मत ऐड करना। मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैंने ज़्यादा भिगोया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जेली। तो जेली भी मैंने आधा ही डाला है और एकदम ठंडा करके डाला है। और साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने थोड़े से फ्रोज़न मैंगो डाल दिए हैं। तो इस मैंगो को मैंने फ्रोज़न कैसे किया है, कट करके इसे फ्रिज में सेट करने के लिए रख दिया था। और ये देखिए गाइस, बहुत ज़्यादा अमेजिंग हमारे Custard Sharbat बन करके तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हैं ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अब आप बताइए आपके बच्चे इसे पीने से मना करेंगे या तुरंत पी जाएंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप चाहें तो इसे और अच्छे से ठंडा करें या आप इसमें आइस के क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे एक ग्लास ले लेंगे, एक नहीं बल्कि मैंने यहाँ पे तीन ग्लास ले लिया है और इस ग्लास में हमें तैयार किए हुए शरबत को ऐड करना है। और आप देख सकते हैं गाइस कितना ज़्यादा मज़ेदार है, कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और आप बहुत ही कम पैसों में अपने घर पे इतना टेस्टी शरबत बना सकते हैं। इनफैक्ट आप इस शरबत को बच्चों की किटी पार्टी में भी रख सकते हैं, जैसे कि बच्चों के पार्टीज़ होते हैं या फिर आपके बड़ों के पार्टी होते हैं, आप उसमें भी रख सकते हैं, गर्मियों का मज़ा ले सकते हैं। बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं आप उसमें इसे बना सकते हैं। तो गाइस है ना बहुत ज़्यादा मज़ेदार। तो आप भी इस तरीके बच्चों की फेवरेट Custard Sharbat बनाइए, एंजॉय करिए। और गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो अब मैं जा रही हूँ इसे अपने बेटे को देने, क्योंकि वो बहुत देर से इंतज़ार कर रहा था, कह रहा था मम्मा आधा घंटा हो गया, आधा घंटा हो गया, और फाइनली से आधे घंटे बाद ये शरबत मिल गई है। सो ये देखिए गाइस कैसे वो एंजॉय कर रहा है। तो गाइस कैसा लगा वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और भी अमेजिंग से वीडियोस के लिए Goldie's Kitchen को सब्सक्राइब करें। और गाइस अगर सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तब तक के लिए guys till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's Kitchen, bye bye.